हेलो दोस्तों, मैं विक्रांत आपका आपके YouTube channel study with Vikrant में स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज हम लेकर आए हैं Daily Current Affairs की दूसरी श्रृंखला। तो आज हमने जो लाई है दूसरी श्रृंखला लाई है Daily Current Affairs का। इसके पहले हमने तीस अक्टूबर कराया था और आज हम विभिन्न इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं कि इकतीस अक्टूबर से जो क्वेश्चन बनने वाले हैं, इकतीस अक्टूबर से जो प्रमुख क्वेश्चन बनने वाले हैं सभी परीक्षाओं के लिए, तो उसमें हम देखेंगे। इसमें हमने दस प्रश्नों को लिया है और एक अभ्यास प्रश्न लिया है, आपको उनका उत्तर comment box में बताना होगा। तो दोस्तों विभिन्न इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की श्रृंखला हम शुरू करते हैं। और पहला क्वेश्चन है, pm modi ने किस राज्य में तीन प्रमुख परियोजनाओं का लोकार्पण किया? तो pm modi जी ने किस राज्य में तीन प्रमुख परियोजनाओं का लोकार्पण किया? ए है Bihar, B Kerala, C Rajasthan, D Gujarat. तो दोस्तों गुजरात में प्रधानमंत्री मोदी जी ने कल तीन प्रमुख परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। तीन प्रमुख परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। तो आपका इसमें डी आंसर करेक्ट आंसर है। इसका व्याख्या देख लेते हैं। व्याख्या है, पीएम ने गुजरात में किसानों के लिए सर्वोदय योजना सर्वोदय योजना शुरू किया है और यूएन मेहता हृदय रोग संस्थान तथा अहमदाबाद सदर अस्पताल में टेलीकार्डियोलॉजी के लिए मोबाइल एप्लीकेशन सुविधा का भी उद्घाटन किया है। तो सर्वोदय योजना और टेलीकार्डियोलॉजी के लिए मोबाइल एप्लीकेशन और हृदय रोग संस्थान का उद्घाटन किया है। और राजस्थान और गुजरात से संबंधित क्वेश्चन देखते हैं। गुजरात की राजधानी है अहमदाबाद, मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी जी, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत और लोकसभा सीट कुल है छब्बीस, राज्यसभा की सीटें हैं कुल ग्यारह, विधानसभा सीट है एक सौ बयासी। तो गुजरात में प्रधानमंत्री मोदी जी ने तीन प्रमुख परियोजना का उद्घाटन किया है। गुजरात की राजधानी है अहमदाबाद, मुख्यमंत्री हैं इस समय विजय रूपाणी और राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत और लोकसभा की कुल सीटें हैं छब्बीस और ग्यारह सीट है राज्यसभा की, विधानसभा की सीट है एक सौ बयासी। तो राज्य में एक सौ बयासी सीट है विधानसभा की। तो दोस्तों अब हम चलते हैं दूसरा क्वेश्चन। आपको इन सभी जो ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इन सभी आपको अवश्य ध्यान देना है, सभी परीक्षाओं के लिए ज़रूरी होते हैं, बहुत बार पूछे जाते हैं और बेसिक ज्ञान है ये। अब आते हैं दूसरा क्वेश्चन है कि दूसरा क्वेश्चन, अगला मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी किसे बनाया जाएगा? अगला मुख्य सूचना आयुक्त भारत सरकार द्वारा किसे बनाया जा रहा है? यशवंत कुमार सिन्हा, अचल कुमार ज्योति, राजीव महर्षि, विनोद राय।
तो आपका इसमें जो करेक्ट आंसर है वह है ए, यशवर्धन कुमार सिन्हा जी को अगला सीआईसी बनाया जाएगा। तो अगला सीआईसी बनाया जाएगा यशवर्धन कुमार सिन्हा जी को। यशवर्धन कुमार सिन्हा होंगे अगले सीआईसी। पूर्व राजनयिक और केंद्रीय सूचना आयुक्त यशवर्धन कुमार सिन्हा को देश के अगले मुख्य सूचना आयुक्त सीआईसी के रूप में नियुक्त किया गया है। श्री सिन्हा भारतीय विदेश सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी हैं और पूर्व में यूनाइटेड किंगडम और श्रीलंका में भारत के उच्चायुक्त के रूप में कार्य कर चुके हैं। तो उन्हें जनवरी 2019 में केंद्रीय सूचना आयोग के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। इसके पहले ही उन्नीस दो हज़ार उन्नीस में नियुक्त कर दिया गया था, नामित कर दिया गया था। तो सीआईसी के जो नए सदस्य होंगे यशवंत कुमार सिन्हा जी होंगे। अब आते हैं तीसरा क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने उच्च शिक्षा में छात्रों की मदद के लिए डिजिटल, डिजिटल लाइब्रेरी की शुरुआत की? तो डिजिटल लाइब्रेरी की शुरुआत की है किस राज्य ने? उत्तर प्रदेश, ए है उत्तर प्रदेश, बी है उत्तराखंड, सी है मध्य प्रदेश, डी है कर्नाटका। तो आपका इसमें जो करेक्ट आंसर है वह है ए, उत्तर प्रदेश ने राज्य सरकार में उच्च शिक्षा में छात्रों की मदद के लिए डिजिटल लाइब्रेरी की शुरुआत की है। अब उत्तर प्रदेश से देखते हैं क्या है डिजिटल लाइब्रेरी। तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने उच्च शिक्षा में छात्रों को डिजिटल प्रारूप में शिक्षा सामग्री मुहैया कराने के उद्देश्य से डिजिटल पुस्तकालय शुरुआत की है। इस पुस्तकालय में हिंदी एवं अंग्रेजी में 134 विषयों से संबंधित, तो 134 विषयों से संबंधित तीन हज़-, तैंतीस हज़ार से अधिक इस सामग्रियाँ मुहैया कराई जाएंगी। डिजिटल लाइब्रेरी के लिए सामग्री के लिए 123 विश्वविद्यालयों के लगभग 17,000 शिक्षाविदों और तकनीकी विशेषज्ञों की टीम ने मिलकर तैयार किया है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर हमने नहीं लिया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया धारणी पोर्टल। तो देखते हैं उत्तर क्या है, जो उत्तर प्रदेश ने डिजिटल लाइब्रेरी लॉन्च किया है। तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल जी। लोकसभा की उत्तर प्रदेश में कुल सीटें हैं 80, राज्यसभा की कुल सीटें हैं 31 और विधानसभा की कुल सीटें हैं 403। यह आता है क्वेश्चन चौथा। चौथा है, किस राज्य ने धारणी पोर्टल लॉन्च किया है? तो किस राज्य ने धारणी पोर्टल, पोर्टल लॉन्च किया है? A Karnataka, B Paschim Bengal, C Chhattisgarh, D Telangana. तो किस राज्य ने धारणी पोर्टल लॉन्च किया है? धारणी पोर्टल लॉन्च किया है तेलंगाना ने। तो आपका इसमें डी आंसर सही है, तेलंगाना ने लॉन्च किया है धरणी पोर्टल। अब देखते हैं धरणी पोर्टल तो तेलंगाना के क्या है। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने मेडचल मलक मलकजगिरी जिले के मुडू चिंतलापल्ली गांव में भूमि और संपत्ति पंजीकरण के लिए धरणी पोर्टल लॉन्च किया है। तो इसमें भूमि के संपत्ति पंजीकरण के लिए धरणी पोर्टल पोर्टल लॉन्च किया है। तो फिर आते हैं क्या है और भूमि पंजीकरण के लिए वेबसाइट में स्लॉट बुकिंग 19 अक्टूबर 2020 से शुरू हुई और सभी भूमि और संपत्ति पंजीकरण 2 नवंबर से शुरू होंगे। तो अब आते हैं नेक्स्ट, मुख्यमंत्री हैं तेलंगाना के के चंद्रशेखर राव जी और राज्यपाल है वहाँ के तेलंगाना के तमिलसाई सौंदरराजन सौंदरराजन और लोकसभा की कुल सीटें हैं सत्रह, राज्यसभा की कुल सीटें हैं सात और विधानसभा की कुल सीटें हैं एक सौ उन्नीस। तो वहाँ पर द्विसदनीय विधायिका है और वहाँ पर विधानसभा की जो कुल सीटें हैं एक सौ उन्नीस है, राज्यसभा की सात हैं, लोकसभा की सत्रह हैं और विधान परिषद की वहाँ पर सीटें हैं छियालीस। तो तेलंगाना जो विधानसभा है वहाँ विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। तो तेलंगाना द्विसदनीय व्यवस्थापिका है। अब आते हैं और उच्च न्यायालय तेलंगाना का है हैदराबाद। तो तेलंगाना का उच्च न्यायालय है हैदराबाद और आंध्र प्रदेश की अमरावती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है पांचवा, भारतीय सेना ने कौन सा मैसेजिंग एप्लीकेशन बनाया है? तो भारतीय सेना ने एक मैसेजिंग एप्लीकेशन बनाया है, उसका नाम क्या है आपको कमेंट बताना है। ये है secure application for India, secure application for internet, secure application for Google, secure application for Indian army. तो आपका जो इसमें करेक्ट आंसर है वह है B, secure application for internet. भारतीय सेना ने इस नाम से एक मैसेजिंग एप्लीकेशन बनाया है। तो देखते हैं मैसेजिंग एप्लीकेशन जो सेना ने बनाया है सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो भारतीय सेना ने विकसित किया एक मैसेजिंग एप्लीकेशन, इसका नाम है भारतीय सेना ने सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट नाम से एक साधारण मैसेजिंग एप्लीकेशन विकसित किया है। एप्लीकेशन इंटरनेट पर एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म के लिए एंड टू एंड सुरक्षित वॉइस, टेक्स्ट और वीडियो कॉलिंग सेवाओं का समर्थन करता है। तो वीडियो कॉलिंग और लिख करके चैटिंग और कॉलिंग सेवाओं का भी व्यवस्था प्रदान करती है। अब आते हैं पांचवा क्वेश्चन है, एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक का दर्जा किसे मिला है? एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक का दर्जा किसे मिला है? Bank of China, Reserve Bank of India, DBS bank जो सिंगापुर में है और एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक। तो एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक का दर्जा किसे मिला है? Bank of China, Reserve Bank of India, DBS, ADB. तो जो सबसे सुरक्षित बैंक का दर्जा मिला है वह मिला है डीबीएस बैंक को। तो डीबीएस है डीबीएस बैंक। तो डीबीएस बैंक है सिंगापुर की और सिंगापुर की बैंक को मिला है एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक का दर्जा। तो देखते हैं डीबीएस एशिया की सबसे सुरक्षित बैंक का दर्जा पाया है और न्यूयॉर्क स्थित व्यापार प्रकाशन ग्लोबल फाइनेंस द्वारा डीबीएस बैंक को लगातार बारहवें वर्ष एशिया का सबसे सुरक्षित बैंक नामित किया गया है। तो ग्लोबल प्रकाशन ग्लोबल फाइनेंस द्वारा डीबीएस बैंक को बारहवीं बार लगातार एशिया में सबसे सुरक्षित बैंक का दर्जा माना गया है और दुनिया में चौथे सबसे सुरक्षित वाणिज्यिक बैंक के रूप में भी डीबीएस की रैंकिंग विश्व स्तर पर चौदहवें में सुरक्षित है। तो 2019-18 से यह अपरिवर्तित है। अब देखते हैं छठा क्वेश्चन, अभी हाल में ही भारतीय रेलवे ने किस पहल की शुरुआत की है? तो भारतीय रेलवे ने किस पहल की शुरुआत की है? मेरा यात्री मेरी सहेली मेरी सुरक्षा सफल यात, सफल यात्रा। तो ये है मेरा यात्री मेरी सहेली मेरी सुरक्षा, डी है सफल यात्रा। तो अभी रेलवे ने ही मेरी सुरक्षा मेरी सहेली के नाम से एक पहल की शुरुआत की है। तो इसमें आपका बी आंसर सही है, मेरी सहेली। रेलवे ने मेरी सहेली पहल की शुरुआत की है। तो रेलवे ने मेरी सहेली पहल की शुरुआत की है। इसमें सभी क्षेत्रों में महिला यात्रियों की सुरक्षा पर केंद्रित कार्रवाई के लिए मेरी सहेली पहल की शुरुआत की है। इस मिशन का उद्देश्य ट्रेनों से यात्रा करने वाली महिला यात्रियों को स्टेशन से गंतव्य स्टेशन तक उनकी पूरी यात्रा के दौरान सुरक्षा प्रदान करना है। तो रेलवे के चेयरमैन इस समय हैं विनोद कुमार यादव जी। तो आपको बताना है, यहाँ पर यह भी याद रखना है कि जो रेलवे के चेयरमैन हैं उनका नाम है विनोद कुमार यादव जी। तो रेलवे ने शुरू किया है मेरी सहेली। फिर आता है सातवां क्वेश्चन, फिट इंडिया वाकेथान क्या है? फिट इंडिया वाकेथान क्या है? स्वास्थ्य जागरूकता, शिक्षा पर जागरूकता, ऑनलाइन क्लास, कौशल ज्ञान। तो फिट इंडिया जो वाकेथान है वह साथ स्वास्थ्य पर जागरूकता फैलाना है और इसके बारे में विस्तृत जानकारी देखते हैं। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू और अभिनेता विद्युत जमवाल आईटीबीपी के साथ मिलकर 2200 किलोमीटर की फिट इंडिया वाकेथान को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे आज।
तो आज रवाना करेंगे केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू और अभिनेता विद्युत जामवाल जी। अभी आईटीबीपी के साथ 200 किलोमीटर की फिट इंडिया वाकेथान को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। तो आईटीबीपी की चेयरमैन है इस समय एस एस देशवाल जी। तो आईटीबीपी के चेयरमैन हैं एस एस देशवाल और इन्हें ही NSG national security guard, तो इनका भी कमान इन्हें अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है। तो एनएसजी के भी चेयरमैन हैं, चीफ हैं एस एस देशवाल जी। आठवां क्वेश्चन है, नासा इसरो किस वर्ष में निसार उपग्रह लॉन्च करने वाला है? नासा इसरो किस वर्ष में निसार उपग्रह लॉन्च करने वाला है? 2020, 2021 और सी है दो हज़ार, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार पच्चीस। तो आपका करेक्ट आंसर है जो निसार उपग्रह है, निसार उपग्रह है वह लॉन्च करने वाला है इसरो 2022। तो 2022 में निसार उपग्रह लॉन्च करने वाला है इसरो। और भारत और अमेरिका ने ही हाल में टू प्लस टू वार्ता, तो, तो दोस्तों तो टू प्लस टू वार्ता हुई है अभी कल, तो उसमें बैठक के दौरान देश के अंतरिक्ष संबंधी स्थिति जागरूकता करने, साझा करने का निर्णय लिया गया। यह सुरक्षित और अस्थायी अंतरिक्ष वातावरण बनाने के प्रयासों को उत्प्रेरित करेगा। बातचीत के दौरान संयुक्त बयान में कहा गया है कि NASA ISRO synthetic aperture radar को निसार कहा जाता है, जिसे 2022 तक लॉन्च किया जाना है। तो आपको देखते हैं इसरो के बारे में। और इसरो के चीफ इस समय हैं के सिवान जी। तो इसरो के चीफ हैं के सिवान और इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। तो पहला उपग्रह है, तो इसका पहला उपग्रह है, इस जो पहला उपग्रह भेजा था इसरो ने वह है, उसका नाम है आर्यभट्ट। तो आर्यभट्ट संयुक्त राष्ट्र सोवियत संघ से इसे प्रेषित किया गया था। तो इसरो के चीफ हैं इस समय के सिवान। स्थापना हुई थी इसरो की 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर और पहला उपग्रह है जो सोवियत संघ से भेजा गया था उसका नाम है आर्यभट्ट। नौवां क्वेश्चन है, संसद के शीतकालीन सत्र में राज्यसभा ने कितने विधेयक पारित किए? तो संसद के शीतकालीन सत्र में राज्यसभा ने कितने विधेयक पारित किए? ये दोस्तों वैसे बहुत पुराना क्वेश्चन है ये, फिर भी हम देख लेते हैं। 12, 10, 15, 8। तो आपका इसमें जो करेक्ट आंसर है वह है सी। तो शीतकालीन सत्र में राज्यसभा ने 15 विधेयक पारित किए। तो 15 विधेयक पारित किए। बहरहाल ये 2019 का जो 2019 का शीतकालीन सत्र था उसमें पारित किया गया था। 2020 का, तो 2020 का जो शीतकालीन सत्र था उसमें पारित किया गया था।
प्रतिवर्ष संसद के तीन सत्र अधिवेशन होते हैं। बजट अवधि, जो बजट अधिवेशन था उसे में ही पंद्रह पंद्रह विधेयक पारित किए था राज्यसभा ने। तो राज्यसभा ने पंद्रह विधेयक पारित किया था फरवरी से मई के बीच। और दूसरा मानसून सत्र होता है जुलाई से अगस्त, और तीसरा है शीतकालीन सत्र। शीतकालीन सत्र होता है नवंबर से दिसंबर, जिसमें पंद्रह विधेयक राज्यसभा ने पारित किया था 2019 में। तो 2019 में राज्यसभा ने पंद्रह विधेयक पारित किया था राज्यसभा से। अब आते हैं नेक्स्ट है दसवां, किस बैंक ने दिल्ली मेट्रो की साझेदारी में एक संपर्क रहित बहुउद्देशीय कार्ड लॉन्च किया? तो किसने मेट्रो, दिल्ली मेट्रो के साथ, डीएमआरसी के साथ एक बहुउद्देशीय कार्ड लॉन्च किया है? उसका नाम है पीएनबी, एसबीआई, एचडीएफसी, आरबीआई। तो बहुउद्देशीय कार्ड दिल्ली एमआरसी के साथ, मेट्रो के साथ जिसने लॉन्च किया है उसका नाम है SBI, central bank of India. तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के साथ लॉन्च किया है दिल्ली मेट्रो ने बहुउद्देशीय कार्ड। तो आपका इसमें करेक्ट आंसर है SBI, central bank of India. अब देखते हैं आ, आज का अभ्यास प्रश्न। अभ्यास प्रश्न है, किसने पुर्तगाल पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स 2020 जीता? तो आपको बताना है कि पुर्तगाली ग्रैंड प्रिक्स 2020 किसने जीता? लुइस हैमिल्टन, ए है लुइस हैमिल्टन, बी है वाल्टेरी बोल्टारी और सी है मैक्स वेस्टेपन और डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको करंट कमेंट बॉक्स में इसका उत्तर बताना है। आपको लुइस हैमिल्टन, वाल्टेरी बोल वाल्टेरी बोल्टारी, मैक्स वेस्टेपन, आपका कौन सा उत्तर सही होगा कमेंट बॉक्स में हमें देना है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और इस क्लास का टाइमिंग जो है उसे हम और पहले शुरुआत देने की कोशिश करेंगे। और पहले जैसे हमने आठ बजे का बताया था, बहरहाल हमने सात बजे तक इसे लगभग पूरा देने का प्रयास किया है, फिर भी हम इसे चार से पाँच बजे तक इसे प्रस्तुत करेंगे आपके सामने। तो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।